हलो दोस्तो गेड मार्निंग और कल साम को वारिस हुआ है ना थोड़ा से आज अच्छा लग रहा है सुबह और सुबह ज्यादा अच्छा नेन भी रहता है और थंदा लगता है ना तो इसलिए आच्छा नेन भी होता है और देखिए मैं एक स्कूल के फॉंट में हूँ जो इ वाकिन तो मैं नहीं आई थी सुबह जिस्ट मैं इसी ही घुमने जैसे आगी थी और आप लोग सुबह कितना वजूटते हैं वाकिन जाते हैं क्या बताईएगा वाकिन जाना भी चाहिए है हेल्थ के ले अच्छा है अच्छा नहीं लगेगा फिर यह सेक्टर 20 का बाटा मार्केट है दोस्तों आप कभी सेक्टर 20 आएंगे तो यहाँ पर देखेंगी यह बाटा मार्केट है यहाँ पर यह एक डब बला का दुकान है और उधर जो दिख रहा है यहाँ पर गुप्चूप चौमीन वंचुलन बगएर साम को फस्ट फूड लगता है और अगर आप इधर जाएंगे तो आप सेक्टर 20 का स्टार चौक पाएंगे और आप अगर इधर जाएंगे तो यह सेक्टर 20 से मैन रोड को कलेक्ट करता है और अगर आप इधर जाएंगे तो यह होता है फिल टॉप चौक आगे में हराउलकला में सबसे जादा यही अच्छा लगता है अच्छा भी है सबको पेड लगाना भी चाहिए आज ओडिया नवबर्स पॉना संक्रांती है तो मेरे तरब से आप सभी लोगों को हपी ओडिया नवबर्स पॉना संक्रांती और आज तो सबके घार में पॉना बनेगा और बहुत टाइप बनता है आप जैसे ही बना सकते हैं उसको नारियल, फूट्स, बहुत सरा फूट्स मिक्स करके बना सकते हैं दूद, दही भी बनाते हैं और सरबज जैसे ही बनता है बहुत अच्छा बनता है क्योंकि मेरे दोस्तों जादा पीटते हैं मैं कहीं पी नहीं हूँ क्योंकि मैं थाइमेखी हूँ, और कुछ ने, मैं स्कूल का फॉट्स में एक पीलर जैसे है यहां बैठी हूँ और सुबह, सुबह, इतना अच्छा लग रहा ना मत बोलिए मैं तो बहुत कुछ क्यों गर्मी तो नहीं लग रहा है क्योंकि अच्छा लग रहा है और यहां का तो ग्रीन ग्रीन जो है देखे और इधर भी देखे राउल के लगए यही एक सबसे मस जीज है कहीं भी जाओ ज्यादा पेड़ ही पाओगे क्योंकि यहां पेड़ लगाया हुआ है रोड के दोनों साइट पे है मतलब जब गर्मी के टाइम है फिल्हाल गर्मी चल रहा ना तो जब धूप होता है तो आपको छाओं भी मिल जाएगा क्योंकि यहां पर ज्यादा पेड़ है तो चांप मिल जाएगा और अच्छा भी लगता है झाल भी लगता है